नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। Tokyo Paralympic में भारतीय एथलीटों का दमदार प्रदर्शन जारी है। जी हां, 4 सितंबर को भी भारतीय दल ने जबरदस्त खेल दिखाते हुए बैडमिंटन की पुरुष एकल एस एल थ्री स्पर्धा में धमाल करते हुए gold medal जीत लिया। आपको बता दें, पैरालंपिक खेलों में भारत का ये चौथा gold medal है। बता दें, पैरालंपिक में बैडमिंटन में भारत को ये पहला gold medal मिला है। सोशल मीडिया पर Pramod Bhagat के gold medal जीतने पर जबरदस्त प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। इस gold medal के साथ ही भारत के नाम टोक्यो ओलंपिक में अब सोलह मेडल आ चुके हैं। ये भारत का पैरालंपिक इतिहास का सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन हो चुका है। आपको बता दें, भारत के बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद कुमार ने एस एल थ्री category के फाइनल में ब्रिटेन के डैनियल बेथेल को इक्कीस चौदह, इक्कीस सत्रह से हरा दिया। इसी एस एल थ्री category में मनोज सरकार ने भारत को ब्रॉन्ज मेडल जिताया। उन्होंने तीसरे स्थान के लिए हुए मुकाबले में जापान के दाइसुकु फाजाहारा को बाईस बीस और इक्कीस तेरह से हराया था। प्रमोद से पहले शूटिंग में एस एच वन category में पचास मीटर एयर पिस्टल में मनीष नरवाल ने गोल्ड और सिंहराज अडाना ने सिल्वर जीता था। पहली बार पैरालंपिक में शामिल बैडमिंटन में भारतीय खिलाड़ियों का प्रदर्शन शानदार रहा है। प्रमोद के अलावा एस एल फोर में नोएडा के डीएम सुहास यथिराज और एस एच सिक्स category में भी कृष्णा नागर फाइनल में पहुंचकर मेडल पक्का कर चुके हैं। आपको बता दें, एस एल थ्री category में बैडमिंटन खिलाड़ी स्टैंडिंग पोजीशन में खेलते हैं, हालांकि उनके एक या दोनों पैर में गंभीर कमजोरी होती है। आपको बता दें, भारतीय टीम इस गोल्ड के बाद मेडल टैली में पच्चीसवें स्थान पर पहुंच गई है। भारतीय टीम के नाम अब चौदह स्वर्ण, सात सिल्वर मेडल, वहीं छह कांस्य पदक हो गए हैं और ये संख्या सत्रह तक पहुंच गई है। बैडमिंटन में जहां प्रमोद कुमार ने gold medal दिलाया, वहीं मनोज सरकार ने कांस्य पदक भारत को दिलाया। आपको बता दें, मेडल टैली में अब भी चाइना नंबर एक पर काबिज है। उसने अब तक एक सौ तिरानवे मेडल अपने नाम कर लिए हैं, जिसमें नब्बे गोल्ड, तिरपन सिल्वर और पचास कांस्य पदक शामिल हैं। दूसरे नंबर पर ग्रेट ब्रिटेन है एक सौ उन्नीस पदकों के साथ। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।